प्रूब इच अब दा फालोएंग, यहां तिंटा देख भछा, एवटा, दुईटा, तिंटा, थिंटा, ठीक हैसा, शुरुमा दुईटा, अंतेस पासी रो, तो बांकी संगा और को वर्ण बर्छा, यह कोईशन पनी सोज लाइसा, यहां लेग दिम, हैस्ट्याग, इजी, ह अएसा, झालोवड, यहां भाउड, तो प्लास, यहां यहां ःति बायरा य बबवा ने, बिद्रप पटी, एकसन फुंच, फो फॉरूबल आओ, यहतू फो पर्मुला देख भंवाल, हैस्दा भिरचिन पनी, जीख बनी, व сюжहां जिच, पनी, मैने, पनी, क्लास्ज ची प् 5 by 13, plus sin inverse 16 by 65, equals to लेग दिम, अब यो दीटा लाई, इसमा आलूम, फर्मुला मा, sin inverse, bracket, x को हमा यो 4y5 लेग दिम, as it is, under root, 1 minus y square वनेको, 5 by 13 को, वली square, 3 by 6, plus y वनेको, यो x वनेको, 5 by 13, y, square root, 1 minus x square, 1 minus x वनेको, 4 by 5, अब 4 by 5 को, पुरेको, वली square, 16 by 65, equals to, अब देरे टेंशन लीनूने, उदेहिना, डाइरेक काल्कुलेटार यूजगारने, एंसर निकालने, किन दुखा दीनू दिमाग लाई, सब यहाँओएं सेम साहा न परताहा है, अनि यह तिस्वाद है, 48 by 65, 48 by 65, 48 by 65, प्लस, य लाइक बनी, 3 by 13 माँचा, क्यालकुलेटार यूजगारने, इस चल्थाईन लीन, काल्कुलेटार यूजगारने, अब है चैल्पुलेटर ले 63 बाइ 65 वड़ेश ता मानने को था 63 बाइ 65 प्लोस साइन इन्वर्स अब इसको पालो आगना आतो 16 बाइ 65 को यह पर यह फरूमला यूज भरूमला इक्वाल्स टो साइन इन्वर्स ब्राकेट एक्स वने को यह बाइ 63 बाइ 65 आगे एक्स अंड़रोट 1 माइनको 16 बाइ 65 को इसकोयार प्लोस यह यह बाइ 65 अंड़रोट 1 माइनस X सक्कार वह ने को यह X वनेको 63 बाइ 65 को इसक्वार्स इक्वल्स टो साइन इन्वर्स क्लुक्लेटर लोरां हूमलदा इन् improving 3969 divided by 4225, यह थुल बयालू अएपनी लेगदीन, किना वाने क्याल्कूटर ले बने को विशास गरनु बर्छा, 4225, प्लस, अब इसको पाला, यह ले बन्छा, 256 divided by 4225, 256 divided by 4225, ब्राकेट क्लोज, साइन इन्वर्स, एधुटा जोड़ुम वाब, 4225 कमान एलसें, 4225, 3969 plus 256, 42625, ब्राके, 4225, आयो, यह वाने को, साइन इन्वर्स, इड चाठन वर्छा, 1, इक़स न्वर्स, वाने को, साइन इन्वर्स, sin inverse sin cancel how cancel x into x inverse will be cancel similarly this we can write as 90 degree or we can write 180 by 2 as well this is our answer solving lhs we got rhs so this is our answer hence proved thank you and bye bye be ready for next question you